नमस्कार, आपका स्वागत है Desh-Pardesh संवाद चैनल में। आज हम बात करेंगे People's Liberation Army के द्वारा भारतीय सेना के खिलाफ चलाए गए दुष्प्रचार के बारे में। चीनी सेना गलवान झड़प को लेकर प्रोपेगेंडा में लगी हुई है ताकि युवाओं को PLA में भर्ती होने के लिए प्रेरित किया जा सके। चीन ने हाल ही में भारतीय सेना के साथ People's Liberation Army PLA के साथ हुई झड़प की तीसरी सालगिरह मनाई है। इस घटना को चीनी propaganda machinery ने युवाओं को सेना में भर्ती होने के लिए प्रेरित करने हेतु भुनाने का प्रयास किया। इसके लिए चीन के कट्टर राष्ट्रवादी नेटिजन्स का समर्थन जुटाने की कोशिश social media प्लेटफॉर्म्स पर की गई। समाचार एजेंसी एएनआई की रिपोर्ट में कहा गया है कि इस दौरान संदेहास्पद चीनी और पाकिस्तानी ट्विटर अकाउंट से ढेर सारी तस्वीरें और वीडियो शेयर किए गए। इनमें भारतीय सेना को कमज़ोर और चीन की PLA को मजबूत दिखाने की कोशिश की गई। दूसरी ओर PLA वास्तविक नियंत्रण रेखा LAC के पार भी घुसपैठ की इन घटनाओं को अपनी उपलब्धि के तौर पर पेश करती हुई नजर आ रही है ताकि PLA के साथ जुड़ने के लिए नौजवान तैयार हो जाएं, हीला हवाली न करने लगें। दूसरी ओर झूठे या अतिरंजित भारत विरोधी दावों को फैलाया जा रहा है। PLA इसके जरिए जनता के बीच सूचना और मनोवैज्ञानिक स्तर पर बढ़त हासिल करना चाह रही है। यही वजह है कि झड़प में घायल हुए भारतीय सैनिकों की तस्वीरें लीक कर दी गईं। केवल यही नहीं, उनसे जुड़ी व्यक्तिगत जानकारियां जैसे कि रेजिमेंट और सर्विस नंबर को social media पर शेयर कर दिया गया। भारतीय राज्य Arunachal Pradesh को social media पर दिखाने के लिए दक्षिणी तिब्बत जैसे हैशटैग का इस्तेमाल किया गया। इसका उद्देश्य यह धारणा बनाना है कि संप्रभु भारतीय क्षेत्र पर चीन का दावा कानूनी और इतिहास पर आधारित है। बात जब भारत चीन सीमा पर समग्र स्थिति की आती है तो यह प्रैक्टिस तथ्यात्मक सटीकता और ज़मीनी वास्तविकताओं को दर्शाती है। सबसे पहले ये याद रखना चाहिए कि गलवान झड़प में PLA ने अपने 40 से अधिक सैनिकों को गंवाया। कई अंतर्राष्ट्रीय समाचार स्रोतों के जरिए इसकी पुष्टि भी हुई। वहीं गलवान झड़प में भारत के 20 जवान शहीद हुए थे। दूसरी महत्वपूर्ण बात यह है कि अब भारतीय सेना और वायुसेना की अभूतपूर्व तैनाती का सामना PLA करते हुए खुद को देख रही है, जिसमें युद्ध की तैयारी के सभी स्तरों पर मुकाबला करने की क्षमता है।
तीसरा बिंदु ये है कि पिछले तीन सालों में चीनी सीमा के पास भारत ने अपनी स्थिति को मजबूत करने पर ध्यान केंद्रित किया है। गलवान झड़प ने भारत को अपने बचाव को मजबूत करने और सीमावर्ती क्षेत्रों में संपर्क और संयोजन को और अधिक मजबूत बनाने की ओर सचेत कर दिया। दूरस्थ सीमावर्ती क्षेत्रों तक पहुंच और कनेक्टिविटी में सुधार लाने के लिए नई दिल्ली ने अपने प्रयास तेज कर दिए हैं। सड़कों, पुलों, सुरंगों, हवाई पट्टियों आदि के निर्माण पर और बुनियादी ढांचों के विकास पर ध्यान दिया जा रहा है। आपको बता दें कि हिमालय की कठिन परिस्थितियों में भारतीय सैनिक काम करने के लिए प्रशिक्षित और अनुभव से भरे हुए हैं। भारत की तरफ की कठिन और दुर्गम परिस्थितियों में चीनी सेना तेज़ी से आगे नहीं बढ़ सकती है और ऐसा देखा गया है कि ऊंची ऊंची पहाड़ियों पर तैनात चीनी सैनिकों को जल्दी जल्दी बदलना पड़ जाता है और mountain warfare में भारतीय सेना कहीं बहुत आगे है। आज के इस अंक में बस इतना ही। आपसे अनुरोध है कि आप मेरे इस चैनल से जुड़े रहिए और इसे सब्सक्राइब भी कर लीजिए। जय हिंद।